आपका स्वागत है आज हम देखेंगे rotate entities क्या होती है किसी भी part को किसी भी geometry को कैसे rotate करते हैं तो expand कीजिए यह arrow की यहां rotate होगा तो rotate entities select कीजिए और select कीजिए जो part आपको rotate करना है हम यह पूरा part select करते हैं relation check रखें क्योंकि हर line एक relation में है फिर center point of rotation तो हम किस point पर rotate करना चाते हैं तो हम select कर लेते हैं इस point को अब हम कितना degree rotate करना चाते हैं select कीजिए 180 degree तो यह देखें यह rotate हो गया अब select कीजिए 270 degree तो यह देखें यह rotate हो गया उपर की तरफ ओके की तो हमारा पार्थ यहां से रोटेट हो इस पॉइंट पर अभवं चाहे तो एक ही बाहर की लाइन रोटेट करनी है तो होल शिफ्ट करके बाहर की पूरी लाइन सेलेक्ड कर लें अब रोटेट एंटिटी में जाहिए पॉइंट इसी यही हमारा बेस पॉइंट होगा सेंटर पॉइंट होगा 90 डिग्री सेलेक्ट ओके यह देखिए यह बाहर की जो लेयर थी वो यहां 90 डिग्री पर रोटेट हो गई अब हम पूरी जोमेटरी रोटेट करेंगे तो डाउन कीजिए रोटेट एंटिटी और पूरी जोमेटरी सेलेक्ट कीजिए अब पूरे पार्ट सेलेक्ट हो गए हैं सेंटर पॉइंट चूज कीजिए हम इसे सेंटर पॉइंट चूज करते हैं और डिग्री 180 यह देखिए हमारा कंपोनेंट रोटेट हो रहा है 180 डिग्री पे यह देखिए ओके तो यह हमारी पूरी जो है 180 डिग्री पे रोटेट हो गई यह बहुत ही यूसफुल टूल है सॉलिड वर्क्स में कई जगा इस्तमाल होगा इसे याद रखिए उमीद करते हैं हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा जन्यवाद